हेलो फ्रेंड, आप सब कैसे हैं? देखिए, आज बनाई हूँ पीठा, जो पूस के महीने में ज़रूर हमारे यहाँ बनती है। पीठा बनाने के लिए सौ ग्राम अलसी लिए हैं। अलसी को थोड़ा देर के लिए भूंज लेंगे। जब अलसी हमारी चटकने लगी तो समझ जाएँगे कि भूंज गई है। एक मिनट के लिए इसको मीडियम आंच पर भूंजेंगे। हमारे तरफ़ इसको तीसी बोलते हैं। देखिए, अलसी हमारी भुंज गई है। उसी कढ़ाई में चोखा बना लेंगे आलू के। दो तरह के आज पीठा बनाएँगे, आलू के और तीसी के। दो चम्मच तेल डाले हैं तो आधा चम्मच जीरा डाले हैं, चार पाँच कली लहसुन के डाल दिए हैं, इसको डालकर भून लेंगे। दो हरी मिर्च काट के ले लिए हैं, थोड़ी सी गोभी डाले हैं। एक मीडियम साइज़ काट कर प्याज ले लिए हैं, इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। आधी कटोरी मटर डाल देंगे। मटर को भी अच्छी तरीके से भून लेंगे। आलू को पहले से ही उबाल कर रख लिए थे। छोटी वाली चम्मच से आधा चम्मच मिर्ची डालेंगे, आधा चम्मच काली मिर्च डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी डालेंगे। सभी को डालकर मसाले को भून लेंगे। फिर आलू जो उबाल कर रखे थे उसको मैश कर कर डाल देंगे। पूरा वीडियो देखने की कोशिश करें तो ही समझ में आएगी। स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। पोटैटो में सर से मैश लेंगे। आधे चम्मच के लगभग गरम मसाला डाल देंगे और थोड़ी सी धनिया पत्ता डाल देंगे। इस तरीके से चोखा बना लेंगे। अलसी को भूंज कर रखे थे उसको पीस लेंगे। उसमें चार इलायची डाल दिए हैं। इस तरीके से पाउडर बना लेंगे। फिर उसमें गुड़ डालकर पीस लेंगे। देखिए इस तरीके से पीस लिए हैं। पहले अलसी को पीसें, फिर उसमें गुड़ डालें। देखिए हमारी अलसी पिस गई है। पीठा बनाने के लिए आटा लेंगे। तीन कटोरी चावल का आटा लिए हैं। इसको छान लिए हैं। घर का पिसा हुआ है। चावल को पहले धो लिए थे, मिल में पिसवा लिए हैं। अब एक कढ़ाई लेंगे, उसमें एक लीटर पानी डालेंगे। गर्म होने के बाद एक कटोरी पानी निकाल लेंगे। ज़रूरत होगा तो बाद में डाल देंगे। आटा डालकर इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से मिक्स कर लें। अब पाँच मिनट के लिए ढक कर रख दें। देखिए पाँच मिनट हो गई है, अब इसको आटा को सान लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा को सान लेंगे रोटी के जैसा।
ज़्यादा कड़क आटा नहीं साने, सॉफ्ट ही आटा साने। तो पिट्ठा नरम नरम बनेगी। देखिए आटा हमारी गुथ गई है। देखिए कितना सॉफ्ट आटा बनी है। एक रोटी के जैसा लोई कर लेंगे। उसे थोड़ी सी बड़ी होनी चाहिए। इस तरीके से गड्ढा करके भर लेंगे। हल्के हल्के हाथों से दबा दबा कर भरें। जिस तरीके से हम भर रहे हैं उसी तरीके से आप भी भरें, बहुत आसानी से भर जाएगी। इस तरीके से पीठा बनाएँगे, बहुत गोल गोल ही पीठा बनेगी। अगर हमारे वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी फ्रेंड तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और आपको पिट्ठा कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दूध वाला पिट्ठा नहीं बनाए हैं, अगले बार बनाएँगे। आपके यहाँ पीठा इस तरीके से बनती है कि नहीं कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। पहचान के लिए इस तरीके से थोड़ा डिज़ाइन बना लेंगे कि ढेर सारा पीठा बनता है तो पता नहीं चलता है कि कौन आलू का है, कौन तीसी का है। अपने हिसाब से आप दाल का भी बना सकते हैं, गुड़ के और मूंगफली का भी बनता है। जो भी आपको टेस्ट अच्छा लगे उस हिसाब से बना लें। सारे पीठों को इसी तरीके से भर लेंगे। हमारे यहाँ बच्चों को बहुत पसंद आते हैं पीठा। ज़्यादा करके आलू और तीसी को ही पसंद करते हैं और मावा वाली पसंद करते हैं। तो मावा वाली नहीं बनाए हैं, पहले एक दिन बना लिए थे। फिर से उसी कढ़ाई में डेढ़ लीटर पानी डालेंगे और पानी को उबलने देंगे। उसके बाद एक एक करके पीठा को डाल देंगे। देखिए पानी हमारी उबल गई है। इस तरीके से एक एक करके पीठा को डाल देंगे। पीठा हमारी पानी में डूबनी चाहिए। इसको ढक कर दस मिनट के लिए पका लेंगे। तेज़ आंच पर ही पका लें। पानी थोड़ा ज़्यादा डालें तो जल्दी पक जाएगी। इस तरीके से बीच बीच में ज़रूर चला लें। इसी तरीके से सारे पीठा को उबाल लेंगे। देखिए पीठा हमारी कैसे चेक होती है। देखिए ऊपर ऊपर तक तैरने लगेगी। देखिए पानी के ऊपर ऊपर तैर रही है। इसको दबा कर भी देखेंगे तो ऊपर उठने लगेगी। इसी तरीके से सारे पीठा को बना लिए हैं।